राश्टिये शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षन परिशत की केंद्रिये शैक्षिक प्रवध्युगी की संस्थान द्वरा प्रस्तु थे ध्वनीन कारिक्रमों की शंखला संक्षिप्त बुद्ध चरित शंखला के पिछली भागों में आपने सुना कि कपिल वस्तु के राजा शुद्धोधन के यहाँ एक दिव्वे बालक ने जन्म लिया इसका नाम रखा गया सिध्धार्थ ज्योतिशों ने कहा कि बड़ा होकर यह बालक ग्रहत्याग करके वन में जा सकता है और ऐसा हुआ भी युवा होने पर सिध्धार्थ एक दिन ग्रहत्याग करके वन में चले जाते हैं अब सुनिए इससे आगे की कहानी इस भाग का शीर्षक है चंदक की वापसी चलते चलते थोड़े समय बाद राजकुमार सिध्धार्थ को सामने भारगव रिशी का आश्रम दिखाई दिया आश्रम के पास निश्चिन्त भाव से अभी अनेक हिरन सोय हुए थे व्रिक्षों पर पक्षी शान्त बैठे थे आश्रम की ये शोभा देखकर राजकुमार प्रसन्न हुआ और उसे लगा कि वो क्रितार्थ हो गया उसकी सारी धकान जाती रही आश्रम के द्वार पर पहुँचकर तपस्या को सम्मान देने के लिए वो विनम्र भाव से घोडे की पीच से उतर गया घोडे से उतर कर राजकुमार ने पहले अपने घोडे को सहलाया उसे पुछकारा और कहा हे वत्स तुमने मुझे पार उतार दिया है फिर स्निक्ध द्रिष्टी से छंदक को निहारते हुए कहा हे सौम्य गरोड के समान दृत्गती से चलने वाले इस घोडे के साथ साथ दोड़कर तुमने जो मुझ में भगती दिखाई है उसने मेरा मन जीत लिया है मैं तुमसे पूरी तरह संतुष्ट हूँ क्यूंकि तुम्हारे मन में इसके लिए किसी फल की कामना नहीं है मैं और क्या कहूँ तुमने मेरा प्रियकारे किया है अब तुम घोडे को लेकर लोट जाओ मुझे मेरा गंतव्य मिल गया है इतना कहकर राजकुमार ने प्रत्युपकार के रूप में अपने सारे आभूशन उतार कर छंदप को दे दिये उन्होंने दीपक के समान चमकने वाली एक मनी अपने मुकुच से निकाल कर उसे दी और कहा हे चंदग राजा को यह मनी दे कर मेरी ओर से बारम बार नमस्कार करना और उनकी शोक निवारण के लिए मेरा यह संदेश कहना हे तात मैस्वर कित्रशना से या वैराग्यभाव से या क्रोध से तपवन नहीं आया हूँ मैं जरा और मरण के नाश का मार खोजने के लिए यहां आया हूँ शोक त्याग के लिए निकलने वाले व्यक्ति के लिए किसी को शोक नहीं करना चाहिए मैं अपने पूरवजों की परंपरा का ही आनुसरण कर रहा हूँ अताह आप मेरे लिए शोक न करें मृत्यू रूपी शत्रू के रहते हुए जीवन का क्या भरूसा इसी लिए युवा वस्था में ही मैंने कल्यान का मार चुन लिया है राज कुमार ने फिर छंदक से कहा हे सौम्य इसी तरह की और भी बातें करके तुम राजा को समझाना तुम मेरी बुराई भी करना क्योंकि दोश दर्शन के कारण स्नेह छूट जाता है और स्नेह समाप्त होने से शोक समाप्त हो जाता है राज कुमार की ये बातें सुनकर चंदक बहुत व्याकुल हो गया उसकी आखों से आसू बहने लगे उसने हाथ जोड़कर भरे गले से कहा हे स्वामी स्वजनों को दुख देने वाले आपके इन विचारों से मेरा मन दल दल में फचे हाथी के समान व्यतित हो रहा है आपके इस निर्ने से किसे कस्ट नहीं होगा कहां कोमल शया पर सोने युग्य ये शरीर और कहां ये कंट का केन कठोर तपो भूमी नजाने मैं आपको यहां तक कैसे ले आया हे स्वामी यदि मैं अपने अधीन होता तो आपके निश्चे को जानकर मैं इस अश्व को कभी न लाता हे स्वामी आप अपने वृध्ध पिता को इस प्रकार मत छोड़िये आप अपनी दूसरी माता मौसी को भी मत छोड़िये देवी यशोधरा का त्याग मत कीजिये अपने अबोध पुत्र को मत त्यागिये यदि आपने अपने स्वाजनों और राज्ये को त्यागने का द्रिड निश्चे कर ही लिया है तो भी आप मुझे न त्यागिये आपके चड़नों में ही मेरी गती है जैसे जैसे सुमंत राम को वन में छोड़ गए थे वैसे ही मैं आपको वन में छोड़ कर नगर नहीं लोट सकता उसने आगे कहा हे ताथ आपके बिना यदि मैं अगर लोट जाओंगा तो महराज मुझे से क्या कहेंगे अंत्यपुर की रानिया क्या कहेंगे मैं यदि जूट मूट ही आपकी बुराई करूँगा तो भी उस पर कौन रिश्वास करेगा इसलिए ए दयालू आप करूणा कर मुझे पर प्रसंद हो और घर लोट चलें चंदक की इन बातों को सुनकर कुमार ने बड़े धैर्य और शान्ति के साथ उसे पुने समझाया और कहा चंदक स्नेह के कारण चाहे हम स्वयम स्वजनों को न छोड़े फिर भी वे एक ना एक दिन मृत्यू के कारण छूटी जाते हैं जिस मा ने मुझे कश्ट पूर्वग गर्भ में धारण किया वेहमा अब कहा है और मैं कहा हूँ जैसे रात को पक्षी एक व्रिक्ष पर एक अत्र होते हैं और प्राता काल फिर अलग हो जाते हैं उसी तरह सब लोग मिलते हैं और फिर विलग हो जाते हैं इसलिए तुम संताप छोड़ो और नगर लोट जाओ यदि तुम्हारा मन न माने तो फिर तुम मेरे पास चले आना अभी तो तुम कपल वस्तु लोट जाओ और मेरी प्रतीक्षा कर रहे लोगों को समझाओ तुम उनसे कहना कि मेरे प्रते मोह को त्याग दें मैं जन्मम्रत्यू का रहस्य जान कर अवश्य ही कपल वस्तु लोटूंगा और यदे मुझे लक्ष प्राप्त नहीं हुआ तो मैं जीवत नहीं रहूँगा राजकुमार से धार्थ के वचनों को सुनकर कंथक अश्व की आँखों से भी आशु बहने लगे और वो जीब से अपने स्वामी के चरणों को चाटने लगा राजकुमार ने भी उसे सहलाते हुए कहा हेकं धक, रो मत, तुमने आज अच्छा कार्य किया है उसका सुभल तुम्हें अवश्य मिलेगा ऐसा कहकर राजकुमार ने चंदक के हाथ से स्वर्ण जड़ित क्रिपान ले ली उससे अपने केश काटे और मुकुठ फेंग दिया राजकुमार ने अपने सारे अलंग कारों का त्याग किया और स्वर्णिम वस्त्रों को त्याग कर वन वस्त्र धारन करने की इच्छा की तभी एक शिकारी प्रकट हो गया जो काशाए वस्त्र धारन किये हुए था सिधार्थ ने उस शिकारी से कहा हे सौम्य इस हिंसक धनुष के साथ रिशियों के काशाए वस्त्र आपको शोभा नहीं देते यदि आपको इन वस्त्रों से मोह नहो तो आप मेरे शुभ वस्त्रों को ले ले और अपने ये काशाए वस्त्र मुझे दे दे सिधार्थ की बाते सुनकर शिकारी ने कहा यदे आपको मेरे काशाए वस्त्र अच्छे लगते हैं तो ले लीजिए और मुझे अपने वस्त्र दे दीजिए दोनों ने परस पर वस्त्र बदले इसके बाद शिकारी चला गया ये सब देखकर छंदक आश्चर्य चकित रह गया चंदक ने काशाए वस्त्र धारी राजकुमार को विधिवत प्रणाम किया काशाए धारी सिधार्थ ने उसे प्रेम पूर्वक विदा किया और स्वयम अकेला आश्रम की ओर चल पड़ा राज्य से विरक्त अपने स्वामी को इस प्रकार जाते देखकर चंदक भूट भूट कर रोने लगा और फूमी पर गिर पड़ा थोड़ी देर बाद होश आने पर वो फिर उठा और कंथक से लिपट कर रोने लगा धीरे धीरे साहस बटोर कर वो कपिल वस्तु की ओर चलने लगा कभी रोता कभी बिलखता कभी गिरता और कभी उड़ता वो थीरे थीरे कपिल वस्तु की ओर चलता गया संक्रिप्त बुद्धुचरित इस शंकला के अंतरगत अभियाप सुन रहे थी ये कारिक्रम मूल कथा महाकवी अश्वघूष, आलेख प्रोफेसर मानिक गोविन चत्रुबेदी, सहयोग प्रोफेसर अनिरुद धुरोय, निर्मान संचालन, प्रभुदयाल खटर, कलाकार मन्जुमेनी, जितेंद्र रामप्रकाश और सुनील लोहिया, तक्नीकी नियंत्रण, पुष्प्लताकुमार, तक्नीकी समन्वे सतीशलाडे, ध्वन्यंकन, दीपक पांडे और अमिताभट्टी, नर्मान सहयोग दावुदयाल चतुरुवेदी, तथा नर्मान इव प्रसुती, रमेश रानी शर्मा